Good evening student, SEC-1 जो है आपका mathematical and computational thinking analysis unit 1 में टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। पिछले लेक्चर्स में हमने अप्रॉक्सीमेशन को Complete करा था, जिसमें rapid method of calculation approximation जो था उसको Complete करा था यूनिट 1 का टॉपिक। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे रेशियो एंड प्रोपोर्शन, है ना। ये सब जो चीज़ें हैं आप, अ, 5-6 क्लासेस में भी तो पढ़े ही होंगे कि रेशियो क्या होता है, प्रोपोर्शन क्या होता है, है ना। अब चूंकि आपके सिलेबस में फिर से है इस पर mathematical के सिलेबस में, तो हम लोग पढ़ते हैं। ध्यान दीजिएगा कि ये जो mathematical का सिलेबस है आर्ट्स वाले बच्चों के लिए भी है, कॉमर्स वालों के लिए भी है और साइंस वालों के लिए भी है। तो चूंकि सबके लिए है ये, तो इसलिए इसका लेवल जो होगा एसएससी टाइप नहीं होगा। ये एसएससी में या, अ, रेलवे में या अलग-अलग तरीके के अच्छे लेवल के जो क्वेश्चन आते हैं वैसा लेवल नहीं होगा, बहुत बेसिक सा लेवल होगा, ठीक है। तो स्टूडेंट शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि रेशियो होता क्या है और फिर प्रोपोर्शन किसे कहते हैं हम लोग, रेशियो प्रोपोर्शन क्या होता है, फिर कुछ बेसिक फॉर्मूले, फिर कुछ क्वेश्चन। देखिए, अच्छा ऐसा अक्सर होता है कि जनरली ऐसा देखा जाता है कि मान लीजिए कि एक छोटा भाई है, घर के एक छोटा सा एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं हम लोग कि रेशियो और प्रोपोर्शन क्या होता है। देखिए, जैसे मान के चला जाए, जैसा अक्सर घर में होता है कि छोटा भाई बड़ा भाई, जैसे मान के चला जाए कि ये अपना ए जो है छोटा भाई है और बी जो है बड़ा भाई है, ठीक है। ऐसा लोग अक्सर देखते हैं कि घर में पापा मम्मी जब पैसा देते हैं तो क्या बोलते हैं कि अगर छोटा को 1 रुपये मिलेगा तो बड़ा को उसका 2 गुना मिलेगा, 2 रुपये मिलेगा। ऐसा होता है ना, जनरली होता है कि अगर छोटा को 1 रुपये मिलेगा तो बड़े को 2 रुपये मिलेगा। एक रेशियो हो गया। क्या रेशियो का मतलब सिंपली समझ सकते हैं कि तुलना, बंटवारा वाला। अगर इसको 1 दे रहे हैं तो इसको जस्ट 2 दे रहे हैं, ये तुलना हो गया। तो अगर हम इसको 3 देंगे तो इसको कितना देंगे, 6 देंगे क्या? मतलब इसका जस्ट 2 गुना होने लग रहा है। तो रेशियो क्या होता है, सेम क्या कर रहा है, कंपैरिजन का, कंपैरेटिव मतलब कंपैरिजन करने का काम करता है। रेशियो का मतलब एक तरीके का फ्रैक्शन ही होता है, एक तरीके का बंटवारा कह सकते हैं, तुलना करने का क्वांटिटी कह सकते हैं या मेजरमेंट कह सकते हैं। तो रेशियो जैसे हम यहाँ बोल रहे थे कि एक छोटा भाई ए था, बड़ा भाई बी था, तो इसमें हम क्या देख रहे हैं कि अगर इसको 1 दे रहे हैं तो इसको 2 दे रहे हैं, फिर इसको अगर 2 देंगे तो इसको 4 देंगे। तो रेशियो कितना का होने लग रहा है, रेशियो मतलब कह सकते हैं तुलना करना, है ना, कि तुलना करने का एक मेजरमेंट, ठीक है, यही चीज कहलाता है रेशियो। रेशियो हमेशा सेम क्वांटिटी में होता है। क्लियर? उम्मीद है कि आइडिया लग रहा होगा। जैसे कि अक्सर ऐसा होता है कि मान लीजिए कि कहीं पे बहुत सारे पैसे हैं, 100 या 200 रुपए है और दो स्टूडेंट के बीच बांटना है, बोल दिया रेशियो बोल दिया गया one is to three, one is to three. Ratio तो आप लोग पहले से पढ़े ही है, जस्ट हम बेसिक आइडिया थोड़ा सा दे रहे हैं, डेफिनेशन लिखेंगे, क्वेश्चंस करेंगे।
जैसे बोल दिए कि किसी मतलब पूरा टोटल सौ रुपये है और बांटना है किसी दो स्टूडेंट ए और बी में वन इस टू थ्री का रेशियो से, इसको इस टू बोलते हैं। तो वन इस टू थ्री मतलब कि अगर पहले को एक देंगे तो दूसरे को तीन देंगे। ये जस्ट रेशियो होता है, रेशियो हमेशा सिंपलेस्ट फॉर्म में होता है। तो अगर इसको वन दे रहे हैं तो इसको तीन दे रहे हैं, मतलब अगर इसको दो देंगे तो इसको कितना देंगे, छह देंगे, दूसरे दोनों तरफ गुना किए। अगर इसको तीन देंगे तो फिर तीन से दो दे तो छह हो जाएगा। इस तरीके का होता है। अब कुछ और एग्जाम्पल्स अगर किया जाए तो हम ऐसे ही बोल सकते हैं कि two is to five, this is also ratio. तो रेशियो हमेशा क्या बताता है, पार्ट को बताने का काम करता है कि दो पार्ट अगर इसको दे रहे हैं तो पांच पार्ट इसको दे रहे हैं। अब बहुत से बच्चों के मन में डाउट आता है कि रेशियो और फ्रैक्शन क्या है, अलग-अलग है कि सेम है। थोड़ा सा समझते हैं हम लोग, फिर नोट बहुत अच्छे से लिखेंगे, खूब क्वेश्चंस करना है हम लोग को। देखिए जैसे कि मान लिया जाए स्टूडेंट कि कहीं पे सौ बॉल है या वन फिफ्टी बॉल है या बहुत सारा बॉल है, ठीक है ना। मान लीजिए कि बहुत सारा बॉल है, सौ गो, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, ऐसे बहुत सारा बॉल है, ठीक है ना, खूब सारा बॉल है, बहुत सारा गेंदे हैं, गेंद है खूब सारा। कोई दो स्टूडेंट है ए और बी, ए और बी कोई दो स्टूडेंट है, हम बोल रहे हैं कि इस दोनों के बीच उन बॉल्स का बंटवारा करना है टू इस टू थ्री रेशियो से, दो, दो तीन का रेशियो से। मतलब अगर इसको आप दो बॉल देते हैं तो इसको फिर तीन बॉल दीजिए, तो आप बांट लीजिए, दो बॉल दीजिए उसको तीन बॉल दीजिए, फिर इसको दो दीजिए, फिर उसको तीन दीजिए, फिर दो दीजिए, फिर तीन दीजिए, फिर दो दीजिए, फिर तीन दीजिए। ये जो, जो फाइनल जो अपना आंसर आएगा कि इसको कितना मिला, इसको कितना मिला, तो वो किस हिसाब से बंटवारा हुआ है, तो यही दो इस टू थ्री रेशियो से। तो रेशियो क्या बताने का काम करता है, पार्ट, कि इसको कितना पार्ट मिल रहा है और इसको कितना पार्ट मिल रहा है। हाँ ध्यान दीजिए, रेशियो हमेशा दो ही के बीच हो जरूरी नहीं है, रेशियो तीन के बीच भी हो सकता है कि ए बी सी, मतलब दो तीन और मान लीजिए इसको चार दे रहे हैं कि एक को दो दे रहा है, दूसरे को तीन, तीसरे को चार, तो रेशियो दो या दो से अधिक के बीच भी हो सकता है। लेकिन जब रेशियो अगर दो के बीच में रहे, ए और बी के बीच में रहे, किसी सिर्फ दो रेशियो दो क्वांटिटी के बीच में हो, तो उस केस में हम इस दो रेशियो थ्री को दो अनुपात, हिंदी में बोलते हैं अनुपात, दो अनुपात तीन को हम लोग टू बाई थ्री भी लिख सकते हैं। ठीक है, उम्मीद है कि बस एक बेसिक आइडिया लग गया होगा। आइए जल्दी से रेशियो का डेफिनेशन लिखते हैं और खूब सारा क्वेश्चंस जो एग्जाम्स में आना है। <laughs> छोटे भाई को ज़्यादा मिलता है। चलिए देखिए जल्दी से सबसे पहले रेशियो होता क्या है। अभी मुझे उम्मीद है कि बस एक थोड़ा सा बेसिक आइडिया तो लग ही गया होगा कि रेशियो क्या होता है, जो जस्ट पार्ट को बताने का काम करता है। तो लिख सकते the come the लिखेंगे the comparative relation, comparative compare करने वाला relation, the comparative relation, the the comparative relation between two amounts, the comparative relation between two amounts, between two, between two amounts, ठीक है, अमाउंट्स बोलिए चाहे क्वांटिटीज बोलिए, two quantities of same type, of same type is called ratio, is, is called ratio, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान देना है, बेसिक जितना अच्छे से समझेंगे ना, क्वेश्चंस में कुछ भी नहीं है, क्वेश्चन तो और भी ज़्यादा आसान हो जाता है। देखिएगा यहाँ पे द कंपैरेटिव रिलेशन, रेशियो कुछ और नहीं है बल्कि एक रिलेशन होता है। The comparative relation between two amounts, amount जैसे नहीं बोले थे कि इसको दो रुपए इसको चार रुपए, इस मतलब दो गुना टाइप, तो वो अमाउंट के बीच था, क्वांटिटीज के बीच भी हो सकता है। जैसे अक्सर होता था कि जब हम लोग पहले आम तोड़ने जाते थे तो जैसे कुछ लोगों को आम तोड़ना नहीं आता था, तो ऐसा होता था कि मेरा दो गो लगेगा हिस्सा तो तुम्हारा एक लगेगा, ऐसा होता है। शायद आप लोग तोड़े हो तो पता हो कि जो नीचे खाली ऐसा चुनने का काम करते हैं, ऊपर चढ़ के जो तोड़ रहा है तो उसका ज़्यादा हिस्सा होता है, है ना। तो वो भी तो एक, अ, क्या है कंपैरेटिव रिलेशन कि अगर इसको एक मिल रहा है तो ऊपर जो तोड़ रहा था उसको दो मिल रहा है, फिर इसको अगर दो तो उसको चार, इसको तीन तो उसको छः, एक हो गया ना कंपैरेटिव रिलेशन। तो वही चीज़ है यहाँ पे। तो देखिए, अच्छा ये हो गया the comparative relation between two amounts या क्वांटिटीज ऑफ सेम टाइप। ध्यान दीजिएगा सेम टाइप का होना चाहिए तभी जाकर के रेशियो कहलाएगा। सेम टाइप का, ऐसा नहीं कि एक आम अंगूर का बात होने लग रहा, नहीं, सेम टाइप का होना चाहिए। कुछ नोट लिख लेते हैं जल्दी से, उसके बाद आगे बढ़ेंगे, कुछ फिर एग्जाम्पल्स वगैरह भी आपको समझाएंगे। देखिए क्या है, the ratio of two amount is equal to fraction. The ratio of two amount, two amount is equal to fraction, number one note, ठीक है। उसके बाद देखिए ratio always occurs between same unit, ratio always occurs, occurs between same amount, same type of amount या सेम टाइप ऑफ अमाउंट लिख दीजिए या क्वांटिटी लिखिए।
ठीक है, तो ये एक जल्दी से और छोटा सा नोट और लिखते हैं। Third number, ratio x is to y also can be written as, also can be written as, also can be written as कैसे, x upon y। अब स्टूडेंट हम यहाँ पे तो ये तो तीन नोट हो ही गया, और हम एक चौथा और अंतिम बता ही देते हैं नोट थोड़ा सा, कि बहुत बच्चों को रेशियो और फ्रैक्शन के बीच कंफ्यूजन होता है, है ना, रेशियो और फ्रैक्शन क्या है। तो रेशियो फ्रैक्शन थोड़ा समझ लीजिएगा। रेशियो का मतलब क्या समझे हम लोग, रेशियो का मतलब होता है कंपैरेटिव रिलेशन, कि इसको कितना तो इसको कितना, बस ऐसे समझ सकते हैं। वो छोटा भाई बड़ा भाई वाला एग्जाम्पल से, ये दिमाग में हमेशा रखिए, रेशियो क्लियर रहेगा। रेशियो भी ऐसे ही दिखता है हमको, रेशियो भी ऐसे ही दिखता है। मान लीजिए कहीं पे लिखा हुआ है टू बाय फाइव, इसका मतलब हम इसको ऐसा समझ सकते हैं टू रेस टू रेशियो फाइव। अगर कहीं पे टू रेशियो फाइव है तो उसको टू बाय फाइव लिखा जा सकता है। हो सकता है कि वही छोटा बड़ा और छोटा भाई बड़ा भाई वाला हो, अगर छोटे भाई को दो रुपये मिलेगा तो बड़े भाई को पांच रुपये। तो अगर इस केस में बात कर रहे हैं तब तो ये क्या है, रेशियो है। क्या है ये, रेशियो है। जैसे फिर से ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, कि अगर हम बोल रहे हैं कि छोटे भाई को दो रुपये बड़े भाई को पांच रुपये, तो this is ratio. लेकिन अगर यही चीज हम बोल रहे हैं कि हमारे पास एक पिज्जा था, उसके हम पांच टुकड़े किए, एक टुकड़ा, दो टुकड़ा, तीन टुकड़ा, चार, पांच टुकड़ा, ऐसे पांच टुकड़ा किए, और उस पांच टुकड़ा में दो टुकड़ा हम किसी को दे रहे हैं, दो टुकड़ा किसी को दे रहे हैं, तो इसको बोलेंगे टू अपॉन फाइव। तो इस चीज को बोलते हैं फ्रैक्शन। फिर से ध्यान दीजिएगा, रेशियो और फ्रैक्शन में डिफरेंस है। फ्रैक्शन क्या होता है और रेशनल नंबर भी डिफरेंस है, तो थोड़ा समझ लीजिएगा। वही सब एक ही तरीके का दिखता है, सब कुछ ऊपर कुछ नीचे, सब एक ही जैसा दिखता है, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। रेशियो का मतलब क्लियर होना चाहिए दिमाग में कि रेशियो का मतलब होता है कि जो पार्ट पार्ट बताता हो कि इसको कितना पार्ट तो इसको कितना पार्ट, मतलब कंपैरेटिव रिलेशन, तुलना करने वाला रिलेशन हो, कंपेयर करने वाला रिलेशन हो। और फ्रैक्शन का मतलब होता है होल में कुछ हिस्सा। फ्रैक्शन को अगर समझना तो ऐसे समझिए, फ्रैक्शन का मतलब हिस्सा, कि कुल पांच, पांच में दो हिस्सा। तो देखिए यही टू बाई फाइव अभी फ्रैक्शन बनने लग रहा है, और यही टू बाई फाइव यहाँ पे रेशियो था। तो ध्यान दीजिएगा, रेशियो यहाँ पे वही चीज लिखा गया था, the ratio of two amount is equal to fraction. कि रेशियो जो ऑब्वियस होता है एक फ्रैक्शन के जैसा होता है, फ्रैक्शन के इक्वल होता है, ठीक है ना। तो इस बात का ध्यान रखना है। बट डिफरेंस है दोनों में, रेशियो फ्रैक्शन अलग अलग चीज है। रेशियो मतलब कंपैरेटिव रिलेशन, फ्रैक्शन का मतलब कि पूरा में कुछ हिस्सेदारी, ये हो गया फ्रैक्शन। और थोड़ा रेशनल नंबर भी सुन ही लीजिए। रेशनल नंबर क्या होता था कि वैसा नंबर जो पी बाई क्यू के फॉर्म का हो, जहां पे पी क्यू इंटीजर हो और क्यू नॉन जीरो हो, पी और क्यू पूर्णांक हो और नीचे वाला जो है नॉन जीरो होना चाहिए, तो इसको बोलते थे रेशनल नंबर। याद आ रहा है? देखिए ये फ्रैक्शन, रेशियो और रेशनल नंबर, क्या इस तीनों में आपके दिमाग में डिफरेंस क्रिएट हुआ?
फ्रैक्शन का मतलब होल में कुछ हिस्सेदारी, पूरे में कुछ हिस्सेदारी, और रेशियो का मतलब कंपैरेटिव रिलेशन, और रेशनल नंबर तो जान ही रहे हैं, पी बाई क्यू का फॉर्म का हो, जहां पी क्यू इंटीजर्स हो, Q is not equal to zero. बताइए क्या क्लियर हुआ सबको ये? चलिए जल्दी से बता दीजिए, क्या ये जो तीन बात हम आपको समझाएं अभी, रेशियो, फिर फ्रैक्शन और फिर यहाँ पे हम बात कर रहे थे रेशनल नंबर, क्या तीनों के बीच का जो डिफरेंस है आप सब बच्चों को समझ में आ गया? बताइए जल्दी से बता दीजिए, क्या सबको समझ में आया? बताइए जल्दी से। हम्म, चलिए महिमा अभी क्लास ज्वाइन किए, गलत बात है, शुरू से देखिए लेक्चर्स। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये तो था स्टूडेंट रेशियो, कुछ एग्जाम्पल्स भी साथ साथ कर ले, यहाँ पे लिखा भी गया था। यहाँ पे हम ये जो है आपका अभी जो समझाए हैं ये उसी को ये लिखना था, डिफरेंस या डायरेक्ट ऐसे लिख देते हैं हम लोग। देखिए हम यहाँ पे रेशियो, इसका मतलब हो गया कंपैरेटिव रिलेशन भी लिख सकते हैं, कंपैरेटिव रिलेशन। फ्रैक्शन का मतलब होता है पार्ट ऑफ होल, मतलब कि पूरा का कुछ हिस्सा हो गया। तो थोड़ा सा बस लिख दिया ताकि आपकी कॉपी में रहे, तो फ्रैक्शन और रेशियो के बीच में कभी मतलब लड़ाई ना हो, कभी आपके दिमाग में कंफ्यूजन ना हो। नेक्स्ट आते हैं आगे, कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं हम यहाँ पे रेशियो से रिलेटेड, ठीक है। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि हम यहाँ पे बोल दें रेशियो, ऐसे नहीं, example number one, ratio of rupees four hundred to three hundred, मतलब कि चार सौ रुपए का तीन सौ रुपए के साथ रेशियो, रुपए का रेशियो है भाई, चार सौ इधर उधर तीन सौ, तो इसको क्या लिख सकते हैं, can be written as, direct क्या can be written as, can be कैसे लिख सकते हैं, four hundred is to three hundred, four hundred is to to three hundred which is equal to four hundred by three hundred, zero zero cut गया, which is equal to four by three which is also equal to four is to three. तो यही हो गया हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म। तो देखिए चार सौ का तीन सौ रुपये के साथ अगर आप रेशियो बना रहे हैं तो क्या बनेगा, four hundred is to three hundred, divide कर दिए four is to four by three, four hundred by three hundred mean cut गया zero zero, four by three, four by three मतलब फोर इज टू थ्री। तो चार सौ का तीन सौ रुपये से रेशियो बनाएगा तो कुछ ऐसा बनेगा। इस तरीके से बहुत सारा रेशियो बना सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि अब बेसिक आइडिया जो है रेशियो का सारे बच्चों को रेशियो समझ में आएगा कि रेशियो एक्चुअली में होता क्या है। अब आते हैं स्टूडेंट प्रोपोर्शन।
रेशियो के बाद बात आता है प्रोपोर्शन का, ठीक है ना। रेशियो समझ में आ गया होगा, उम्मीद है। अब बात करते हैं थोड़ा सा प्रोपोर्शन के बारे में। प्रोपोर्शन क्या होता है हिंदी में अगर पढ़ेंगे ना तो पता है क्या है हिंदी में, इसको बोलते हैं अनुपात, इसको बोलते हैं समानुपात, है ना, या समान अनुपात। रेशियो प्रोपोर्शन ये क्या है जरा सुनिए ध्यान से, लिखिए प्रोपोर्शन। प्रोपोर्शन में क्या लिखेंगे, क्या proportion is an equation, proportion is an equation, proportion is an equation in which, in which, in which two ratios are set equal to each other, in which two ratios, ratios are set, two ratios are set equal to each other, set equal to each other, ठीक है। एग्जाम्पल जरा सुनिए, खूब अच्छे से एग्जाम्पल करते हैं। ये प्रोपोर्शन का मतलब क्या होता है, जैसे कि एग्जाम्पल हम आपको अभी शुरुआत में बता रहे थे कि एक हमारे पास एग्जाम्पल था क्या, कि एक घर में, वही घर में छोटा बच्चा ए है और उसका बड़ा भाई बी है, दो भाई, दो भाई है, छोटा भाई बड़ा भाई। छोटा भाई को अगर एक रुपया मिल रहा था तो बड़े भाई को कितना मिल रहा था, दो रुपये। ये रेशियो था बांटने का, पैसा बांटने का रेशियो यही था, छोटा को एक बड़ा को दो। तो इसी रेशियो के प्रपोर्शन में कोई है क्या? प्रपोर्शन का मतलब होता है कि जस्ट इसी से इसी चीज को और काम रिप्रेजेंट करने वाले, मतलब ये वन इज टू थ्री, तो अगर वन इसको तो इसको दो, अगर इसको हम बोल दे पांच मिल रहा हो तो इसको कितना मिल रहा होगा, टेन। तो क्या ये दोनों रेशियो आपस में बराबर है? ये भी वही कह रहा है कि इसको एक तो इसको दो, इसका मतलब वही हुआ कि पांच तो इसको दस। तो क्या हम इसको लिख सकते हैं कि वन इज टू टू बराबर क्या, ऐसे चार डॉट करेंगे फिर फाइव इज टू टेन। तो ये एक इक्वेशन, इसी को ऐसे भी लिखा मिलेगा बहुत जगह बुक में, वन इज टू टू बराबर five is to ten, five is to ten. तो देखिए दो ratio are, two ratio are set to be equal, कि दोनों रेशियो आपस में इक्वल है। इसका भी मतलब वही है कि इधर को एक तो इसको दो, इसको भी सिंप्लीफाई करेंगे तो वन इज टू टू ही आएगा। तो इसी चीज को पूरा हम लोग प्रोपोर्शन कहते हैं कि भाई ये रेशियो इसके प्रोपोर्शन है, तो one is to two proportion, proportion five is to ten, है ना। तो वही चीज यहाँ पे लिखा गया है, क्वेश्चंस करेंगे तो खूब अच्छे से समझेंगे हम लोग कि a proportion is an equation in which two ratios are set equal to each other. Examples कर लेते हैं कि यहाँ पे, जैसे कि एग्जाम्पल्स देखिए कि मान लीजिए कहीं पे लिखा हुआ हो, मान लीजिए कहीं पे लिखा हुआ है सिक्स इज टू फोर, ठीक है, six is to four and इसी को अगर सिंप्लीफाई करेंगे तो six is to four and three into two are in proportion, in इस तरीके से, that is and can be and can be written and written as and written as कैसे, तो three is to two, three is to two equal to six is to four, ऐसे, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग प्रपोर्शन को लिखते हैं। क्लियर, यहाँ पे ध्यान रखना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट स्टूडेंट कुछ क्वेश्चंस जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कुछ क्वेश्चंस जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फिर कुछ फॉर्मूला वगैरह भी हम आपको बताएंगे, ठीक है। पहले कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है रेशियो से रिलेटेड। अक्सर ये क्वेश्चन जो है बहुत बेसिक है यार, फाइव सिक्स में पढ़ना होता है, फाइव सिक्स क्लास में, कौन सा रेशियो बड़ा है। देखिए एक क्वेश्चन है इस तरीके का, बताइए which ratio is greater. ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, which ratio is greater कौन सा है, तो नंबर वन ले लेते हैं, फाइव is to six और सेवन is to nine. बताइए इसको अगर हम बोले तो कौन सा रेशियो इन दोनों में बड़ा है, कमेंट करके बताइए आप लोग। ये सब तो हम लोग पहले भी पढ़े हैं। टू is to three और four is to seven, two is to three, two is to three और फोर is to seven. ये दूसरा क्वेश्चन है। दो क्वेश्चन है यहाँ पे बताना है आपको कि कौन सा रेशियो बड़ा है। रेशियो कैसे चेक करते हैं, कौन सा रेशियो बड़ा है, बताइए। ये सब तो पता ही होगा, जैसे सेम फ्रैक्शन में जैसे हम लोग रूल लगा के चेक करते थे कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है, सेम वही चीज़ यहाँ पे भी है। तो कौन सा रेशियो बड़ा है कैसे पता करेंगे, तो हम स्टूडेंट सॉल्यूशन करने जाएंगे। We have क्या, तो हम डायरेक्ट लिख दे क्या, इस फाइव is to six हम लिख सकते हैं जी, फाइव is to six को लिख सकते हैं कि पाँच बटा छः, फिर सेवन is to nine को लिख सकते हैं कि सात बटा का नौ लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। हमको पता करना है कि ये रेशियो बड़ा है कि ये रेशियो बड़ा है, तो लिखेंगे नाउ, हम यहाँ पे लिखेंगे फाइव बाई नाइन, यहाँ पे एक खाली स्थान छोड़ देंगे, यहाँ पे लिख देंगे सेवन अपॉन नाइन। हम अब पता करना चाहते हैं कि दोनों में बड़ा कौन है। बहुत तरीका है, हम तो यहाँ पे क्वेश्चन देख करके ही बता पाते हैं कि ये वाला जो है ये वाला रेशियो बड़ा है, डायरेक्ट हम देख करके बता पाते हैं कि नौ पचे पैंतालीस और छः सते बयालीस, तो पैंतालीस वाला बड़ा मतलब ये वाला बड़ा हो जाएगा, डायरेक्ट वहीं पे देख के बताते हैं। लेकिन हम लोग यहाँ पे शॉर्ट ट्रिक पे काम नहीं करेंगे, सीधा सीधा जो बेसिक मेथड है उसी पे रहेंगे, ठीक है। कैसे पता किया कि पहला रेशियो ये था पाँच बटा नौ, यहाँ पे सात बटा नौ, पाँच बटा छः है ना जी, पाँच बटा छः है, पाँच बटा छः है, देख लीजिएगा। हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे ट्राई करेंगे, हम इसको इससे गुना करेंगे, ऐसे गुना होता है, ऐसे नौ पचे पैंतालीस, फिर इसको ऐसे गुना करिए, छः सत्ते बयालीस, किधर वाला बड़ा है, इधर वाला बड़ा है ना, इधर वाला बड़ा है, नौ पचे पैंतालीस, ऐसे गुना करके यहाँ लिख रहे हैं, इसको गुना करके इधर लिख रहे हैं, देखिए एरो ऊपर तरफ है, तो नौ पचे पैंतालीस यहाँ पे छः सत्ते बयालीस, तो बड़ा कौन हुआ, इधर वाला बड़ा हुआ ना, इसका मतलब ये वाला जो हो जाएगा बड़ा हो जाएगा, ये बड़ा हो जाएगा तो दस, इधर का रेशियो बड़ा है मतलब five is to six is greater, is greater. ठीक इसी तरीके से यहाँ पे नंबर टू वाला खुद से कर लीजिए आप लोग, चलिए या फिर कर भी देते हैं हम लोग। तो देखिए we have क्या जी, टू इज टू थ्री बराबर टू बाई थ्री, फिर फोर इज टू सेवन बराबर चार बटा सात। देखिएगा यहाँ पे टू बाई थ्री, हम यहाँ पे एक खाली स्थान छोड़ दिए, फोर बाई सेवन। अब यहाँ पे फिर से वही बात कर लीजिए लॉजिक, इसको इससे गुना करिए, इसको इससे गुना करिए, कितना होगा जी, सात दूना यहाँ पे चौदह हो गया, फिर चार तिया बारह हो गया। कौन बड़ा हुआ, ये बड़ा हुआ ना, यहाँ पे भी यही हो जाएगा आंसर। तो मतलब बोल सकते हैं कि therefore two raise to three is greater is, ठीक है। तो बस यही बात है। चलिए यहाँ तक क्लियर है सबको। अच्छा एक क्वेश्चन और है, जरा सुनिए, कुछ क्वेश्चन जो है ऐसा भी आ सकता है। देखिए एक क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है, ऐसे छोटे छोटे बेसिक क्वेश्चन का represent the following ratio in its lowest form. Question देखिए, represents the following ratio, following ratio into its lowest form, into its lowest form, into its lowest form. कौन सा रेशियो है जी, तो twenty eight is to one hundred ninety six. तो देखिए कैसे करेंगे, डायरेक्ट लिख सकते हैं क्या कि twenty eight is to one hundred ninety six को हम लिख सकते हैं कि ट्वेंटी एट बटा में एक सौ छियानवे, फिर काटेंगे तो दो से कितने बार में, यहाँ चौदह बार में, चौदह दूनी अट्ठाईस, नीचे कितने बार में कटेगा तो उन्नीस का आधा हो गया, नौ दूना अट्ठारह, नौ और एक पर छः, मतलब फाइनली, अ, यहाँ पे सौ का आधा पचास और फिर यहाँ पे हो गया फोर्टी थ्री, तो नाइन्टी थ्री हो जाएगा क्या, नाइन्टी एट हो जाएगा। हाँ, तो आठ दूना सोलह, नौ दूना अट्ठारह, ठीक है, नाइन्टी एट। फिर इसको काट दीजिए सात से, दूसरे तो सात बाय सात दूना चौदह, इसे काटिएगा तो कितना होगा फोर्टी फाइव और फोर, फोर्टी फाइव और फोर्टी नाइन, तो सात सत्ते उनचास, फिर सात एक बार में काटिए सात सत्ते, फाइनली कितना गया, तो कह सकते हैं कि which is equal to one is to seven, तो one is to three, one is to seven हमारा आंसर हो गया। तो ऐसे ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चंस भी स्टूडेंट आते हैं एग्जाम्स में, ठीक है। अब एक क्वेश्चंस देखिए ना, कुछ क्वेश्चन जो है स्टूडेंट रेशियो प्रोपोर्शन के क्वेश्चन अभी तो खूब सारे करेंगे हम लोग, एक क्लास जो है इसके बाद खूब सारा क्वेश्चंस पहले से टाइप करके रखेंगे। आज चूंकि बेसिक बताना तो थोड़ा रेशियो के बारे में, इसलिए हम टाइप नहीं किए हुए हैं, नहीं तो कम से कम बीस पच्चीस क्वेश्चन रेशियो प्रोपोर्शन के टाइप करके कल बताएंगे आप लोग को। एक क्वेश्चन देखिए, और भी ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, देखिए ऐसा क्वेश्चन आ सकता है क्या कि if ratio of boys and girls, question देखिए, if ratio of boys and girls, boys and girls, boys and girls is five is to eight, is five is to eight, ठीक है, and the total strength of class, and, and the total strength, hmm, total strength of class is one hundred fifty six, one hundred fifty six, ठीक है। Find the number of girls in the class, आप लोग भी आंसर कर सकते हैं। Find the number, number of girls, girls in class. बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, ठीक है, और ऐसे ऐसे क्वेश्चन ही एग्जाम में आएगा, जो यहाँ पे लिखा हुआ है ना यही सब क्वेश्चन एग्जाम में आता है, ठीक है, यहाँ पे जो लिखा हुआ है यही सब क्वेश्चन आता है। देखिए क्या बोल रहा है कि if ratio of boys and girls is five is to eight and total strength of class, मतलब एक कोई क्लास है, ध्यान दीजिएगा हिंदी से बचेंगे हम लोग, हिंदी से भी यही चीज़ रखते हैं तो क्या लिखते हैं कि मतलब लड़कों और लड़कियों का जो अनुपात है पाँच अनुपात आठ है, और पूरा क्लास में कितना स्टूडेंट है, एक सौ छप्पन स्टूडेंट है, हमको बताया कि लड़कियों की संख्या कितनी है। हिंदी से बचेंगे हम लोग क्योंकि एग्जाम में हिंदी आएगा ही नहीं। आप, अ, प्रीवियस ईयर के mathematical के पेपर देख लीजिएगा, हिंदी में पूछा ही नहीं गया है, सिर्फ इंग्लिश रहता है वहाँ पे। तो हम लोग आप आते हैं वापस से जल्दी से कि the ratio of boys and girls is five is to eight, कि पाँच अनुपात आठ संग-, जनसंख्या में ऐसा जो क्लास में जो भी बच्चे बैठे हैं उनका रेशियो कैसा है, तो पाँच अगर बच्चे हैं तो मतलब आठ लड़कियां हैं। Boys and girls five is to eight, मतलब पाँच अगर लड़के हैं तो आठ लड़कियां हैं, ठीक है। फाइव इज टू एट का रेशियो है क्लास में। अब टोटल कितना बच्चा है, टोटल एक सौ छप्पन है। आपसे बोला गया लड़कियों की संख्या कितना, तो हम लोग क्या कर लेंगे भाई, जैसे मान लीजिए कि पांच लड़के आठ लड़कियां, तो पांच और आठ साइड कर दीजिए, फिर दूसरा और पांच और आठ और पांच और आठ और पांच और आठ और पांच और इस तरीके से पूरा एक सौ छप्पन का डिवाइड कर दीजिए और देखिए लड़कियां कितनी आ गई। ये तो हो गया प्रैक्टिकल, जो जैसे हम लोग जो दिमाग में करते हैं कि फाइव इज टू एट का रेशियो है ना, तो पाँच आठ, फिर और पाँच और आठ और पाँच और आठ, ऐसे करते जाइए लड़कियों की संख्या मिल जाएगा। या दूसरा तरीका ये है कि हम मान लेंगे सॉल्यूशन, इसका आंसर करिए, इसका आंसर बहुत सारा तरीका है करने का, ठीक है। डायरेक्ट हम जोड़ सकते हैं आठ पाँच तेरह, तेरह बराबर एक सौ छप्पन, तो तेरह से काटिए कितने बार में एक सौ छप्पन आएगा, तो दस बार में एक सौ तीस, दो बार में छब्बीस, तो बारह, तो बारह को आठ से गुणा करिए, बारह आठ छियानवे, छियानवे को लड़की होगी क्लास में। तो ऐसे कर सकते हैं हम लोग, अगर एसएससी या रेलवे वगैरह का तैयारी करें तो ऐसे कर सकते हैं। डायरेक्ट हम बोलेंगे छियानवे को लड़की हो गई, कैसे हुआ आप समझ पा रहे हैं, हम बताएं हम आपको। लेकिन एग्जाम में अगर हम लोग बेसिक पढ़ रहे हैं तो कैसे करते हैं, तो हम डायरेक्ट बोलते हैं कि लेट रेशियो भी, रेशियो भी क्या five x is to six x. अब five x is to eight x क्यों हम ऐसा बोल दिए पता है, क्योंकि हमको सिर्फ रेशियो दिया गया था फाइव इज टू एट, तो हमको नहीं ना बोला गया था कि ऐसा पाँच का एक कई बार आएगा ऐसा पाँच। जैसे अभी थोड़ी देर पहले हम बता, बत, बताए थे कि वन इज टू टू से बंटवारा हो रहा है पैसे का, छोटे भाई बड़े भाई में, छोटे को एक तो बड़े को दो। ऐसा ऐसा एक हो सकता है कि एक और एक मिले तो इसको एक और दो मिले, एक और एक तो इसको और एक दो। उस तरीके से हमको नहीं पता कितना पांच बार लड़का होगा कितना पांच बार लड़की होगी, तो हमने बोला five x is to eight x, हमको पता है, तो देयरफॉर टोटल कितना हो गया जी, five x plus eight x, मतलब टोटल कितना हो गया, यही टोटल है ना, पांच एक्स जितना होगा लड़का उतना लड़की, तो अब सबको जोड़ दिए तो किसके बराबर होगा वन फिफ्टी सिक्स, कहाँ से, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्योंकि टोटल बोला है कि पूरा क्लास में एक सौ छप्पन है, तो कितना हो गया तेरह एक्स बराबर कितना हो गया एक सौ छप्पन, एक्स का वैल्यू कितना होगा एक सौ छप्पन बटा का तेरह, अब तेरह से काटिए ना, तेरह से दस बार पढ़िएगा पहाड़ा तो तेरह दहा के एक सौ तीस और छब्बीस बच रहा है, तो तेरह दूनी छब्बीस, तो दस बार और फिर दो बार, तो कितना बार में कट गया बारह बार में। एक्स बराबर कितना हो गया बारह, और लड़का और लड़की की संख्या, ये लड़का का था ये लड़की का था, तो कह सकते हैं कि therefore total girls, total number of girls equal to eight into में बारह, बारह आठ छियानवे, तो ऐसे आंसर आ गया, ठीक। और एक हम आपको सीधा सीधा शॉर्टकट बताते हैं, शॉर्ट ट्रिक, ऐसे क्वेश्चन के लिए शॉर्ट ट्रिक क्या भाई, रेशियो कितना दिया हुआ फाइव इज टू एट, तो टोटल कितना, पाँच और इधर आठ, तो आठ पाँच कितना तेरह, तेरह किसके बराबर है, तो तेरह बराबर है यहाँ पे किसके, एक सौ छप्पन के। ऐसे बस दिमाग में कर, करना है, ऐसे कभी ये तेरह छप्पन एक सौ छप्पन के बराबर होगा क्या, इक्वेशन ही गलत है। जस्ट समझाने के लिए बोल रहे हैं कि तेरह यूनिट, यहाँ पे हम ऐसे बोल देंगे तेरह नहीं तेरह यूनिट, तेरह यूनिट किसके बराबर है, एक सौ छप्पन के, तो एक यूनिट कितने के बराबर होगा, तो एक यूनिट जो होगा, एक यूनिट होगा बराबर कितना, तो तेरह एक सौ छप्पन बटा तेरह मतलब बारह हो गया, एक यूनिट बारह के बराबर, तो आठ यूनिट बारह आठ छियानवे, तो गर्ल्स का कितना होगा, गर्ल्स का संख्या कितना होगा, छियानवे हो जाएगा। तो ऐसे भी हम लोग कर सकते हैं रफली, क्योंकि एग्जाम में जो होगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेगा, पर ये बेस्ट वे है अभी बीएससी में जब तक हम लोग ये सब पढ़ रहे हैं, जब तक कंपटीशन का तैयारी में नहीं जाते तब तक इसको फॉलो नहीं करेंगे। क्लियर? तो उम्मीद है कि ये बात जो है आप सबको समझ में आया होगा। एक क्वेश्चन है स्टूडेंट, चलिए आप लोग करिए इसका, एक क्वेश्चन से और देखिए, a sum of rupees, a sum of rupees 2002, ठीक है, is divided among, is is divided among किसमें, ए बी एंड सी, इस तीनों में बंटवारा हो रहा है पैसे का। In the ratio, in the ratio कौन सा, तो three is to four, three is to four is to six. Find the share of B, find the share, hmm, find the share of B, कि बी का शेयर कितना होगा। क्वेश्चन सुन लीजिए क्या बोल रहा है। बोल रहा है कि अ सम ऑफ रुपीज 2002, मतलब 2002 रुपए कुल है हमारे पास। बोल रहा है कि डिवाइडेड अमोंग एबीसी, कि उस 2002 रुपए को, कुल 2002 रुपए को डिवाइड करना है एबीसी के अंदर, एबीसी के बीच, अमोंग एबीसी, एबीसी के बीच में डिवाइड करना है 2002 रुपए को। अच्छा किस रेशियो में, तो अगर एक को 3 रुपए मिलता है, ए को 3 रुपए मिलता है, तो बी को 4 रुपए और सी को 6 रुपए मिलना चाहिए। ठीक है, बराबर बराबर नहीं बांटना है। अगर इस रेशियो में बांटना है कि एक को 3 तो दूसरे को 4, तीसरे को 6, तब आपको बताना है कि इस तरीके से अगर पूरा को बांटेंगे तो कितना कितना हिस्सा आएगा। सेम वही लॉजिक में पिछले बार के ही जैसा हम लोग करेंगे कि लेट राइट क्या कि थ्री एक्स फोर एक्स और यहाँ पे सिक्स एक्स, हम इस, इस रेशियो से बांट दिए, एक्स करके हम बांट रहे हैं, यहाँ पे सिक्स एक्स होगा, हम चाहें ना तो डायरेक्ट भी कर सकते थे कि चार तीन सात छः तेरह, तेरह बराबर तेरह यूनिट बराबर दो हज़ार दो, तो एक यूनिट का वैल्यू निकालेंगे, फिर जो बी का पूछेगा तो बी का निकाल देंगे, ऐसे कर लेंगे, बट शॉर्टकट ना करके ऐसे करिए कि three x is to four x is to six x, इस रेशियो में हम बांट रहे हैं ऐसा मान के चलते हैं। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कि सबका जोड़ेंगे, सब बंटवारा करने से तो पूरा बढ़ जाना चाहिए था, तो मतलब चार तीन सात क्या थर्टीन एक्स बराबर कितना होगा दो हजार दो, तो एक्स बराबर कितना होगा दो हजार दो बटा में तेरह, कितने बार में कटेगा, तो इसको ऐसे भागड़ लगाते हैं हम लोग, तेरह एकम तेरह, ठीक, कितना उतरा सात उतरा, सात पर जीरो, ठीक है, तो तेरह पच्चे पैंसठ, तेरह पच्चे पैंसठ, पांच बार में कितना उतरा फिर सात पर जीरो था ना जी, तो फिर पांच उतरा, फिर पांच पे जीरो पचास, तो तेरह छब्बीस तेरह उनचालीस, तेरह चौक तेरह तिया उनचालीस, तो तीन बार में कटेगा। देख लेते हैं हम एक बार थोड़ा सा, देखिए यहाँ पे तेरह काट रहे हैं तो सात उतरा, सात पर शून्य, समझ रहे हैं, सात पर शून्य। फिर क्या है जी, तेरह किए यहाँ से तेरह एकम तेरह, सात पर शून्य, तो फिर पांच बार में तेरह पचे पैंसठ, पांच बचा पांच पे दो उतरा तो तेरह चौक बावन, तो एक सौ चौवन बार में पूरा कट जाएगा। कितने बार में कट गया, एक सौ चौवन बार में, तो मतलब x का वैल्यू एक सौ चौवन, ठीक है। तो देयरफॉर ये b का शेयर था बीच वाला, तो therefore B's B share share is क्या होगा, फोर इंटू एक्स था ना, तो फोर इंटू एक सौ चौवन। अब इसको चार बार गुना करना है, तो देखिए ना चार को थोड़ा साइड कर लीजिए, डेढ़ सौ को चार से गुना करिए, रैपिड मेथड ऑफ कैलकुलेशन इसलिए तो पढ़े थे, डेढ़ सौ को चार से करिए तो छह सौ, और चार को चार से करिए तो सोलह, तो छह सौ सोलह which is equal to छह सौ सोलह, यही हो गया हमारा आंसर। चलिए बताइए जल्दी से, क्या यहाँ तक क्लियर हुआ सबका? चलिए बताइए यहाँ तक क्लियर सबको? चलिए तो इसके बाद यहाँ पे और भी खूब सारे एग्जाम्पल्स वगैरह है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब आइए कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले लिख लेते हैं, या इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो है ना कल रहने देते हैं कल के लिए, क्योंकि सारे बच्चे जो हैं ज्वाइन क्लास कर नहीं रहे हैं, तो यूट्यूब का जो क्लास है उसको हम हटा देंगे। थ्री होगा, छः सौ सोलह होगा, देख लेते हैं, छः सौ सोलह सही तो है, सही तो हो गया। देखिए तो चूंकि आप सारे बच्चे क्लास लाइव ज्वाइन नहीं कर रहे हैं तो इस इस क्लास को ऐप में शिफ्ट कर देते हैं, यूट्यूब पर क्लास नहीं करेंगे, क्लियर। तो आज रहने देते हैं छोटा ही क्लास, क्योंकि यूट्यूब पर मुझे नहीं लगता जरूरत है यूट्यूब पर क्लास का। तो जो क्लास है वो ऐप में स्विच कर देते हैं, और ऐप में जो है mathematical and computational thinking analysis के नाम से एक कोर्स है, जिस बच्चे को ज़रूरत होगा वे लोग उस कोर्स को ज्वाइन करेंगे। बाकी जिनका मैथ्स मेजर पेपर है जो लोग कोर्सेज में इन्वॉल्व हैं पहले से उनको परचेस करने की आवश्यकता नहीं है, उनको उन्हीं के कोर्स में ये कोर्स जो है फ्री उसमें मिलेगा, ठीक है। मैथ्स वाले कोर्स में ये हम उनको फ्री मिलेगा। जो लोग आर्ट्स वाले बैकग्राउंड से हैं, कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं, वे लोग ज्वाइन कर सकते हैं। एप्लीकेशन इंस्टॉल करके Dhanbad Maths Academy mathematical का एक कोर्स है, उसी में semester1 भी है, 3 भी है, सब चीज़ है, और भी बहुत सारे पेपर्स हैं उसमें, ठीक है। तो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए रहने देते हैं क्लास, कल मिलेंगे।